हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी को Manju Kitchen में स्वागत है। आज आपको खीरे का रायता बनाने के लिए बता रहे हैं बिल्कुल आसान तरीके से। रायता तो आप बहुत बार खाए होंगे, लेकिन आज आपको बिल्कुल आसान तरीके से और टेस्टी रायता बनाने के लिए बता रहे हैं। लग रहा है ना बिल्कुल अकेले खा जाए। इस तरह से बनाने से रोटी, चावल, पराठे किसी के साथ भी खा सकते हैं। बहुत टेस्टी और स्वादिष्ट लगता है खाना। दो खीरा लिए हैं, देखिए मीडियम साइज का है। पहले इसका छिलका को निकाल लेते, देखिए इस तरह से पहले छिलका को निकाल लेना है अच्छी तरह से। खीरा को साफ पानी से धो लिए थे, दो तीन पानी से। अब इसका छिलका इस तरह से निकाल लेना है और जो किनारे वाला है वो इस तरह से कट कर लेना है। इसको ती, इसको तीता मीठा करना, थोड़ा सा ही तीता लगता है, ऐसे नहीं करने से, इस तरह से करने से तीतापन जो हो वो निकल जाता है। देखिए इसी तरह से दोनों खीरा को छील, देखिए खीरा को छील लिए और अच्छी तरह से फिर से धो लिए हैं। अब इसको कद्दूकस कर लेते हैं खीरा को। देखिए इस तरह से कद्दूकस कर लेते हैं। देखिए इस तरह से कद्दूकस कर लिए हैं। देखिए सारा खीरे को कद्दूकस कर लिए हैं। अब इसका एक बात का ध्यान रखना है, इसका जो पानी है इस तरह से निचोड़ कर निकालना है, ताकि जो दही इसमें मिक्स करेंगे और मसाला जो गीला गीला टाइप पर नहीं हो और अच्छा रायता बने खाने के लिए। कद्दू को उबाल लिया जाता है, इसको खीरे को नहीं उबाला जाता, इसको कच्चे बनाया जाता है। देखिए इसी तरह से सारे खीरे को कद्दूकस किया हुआ पानी निचोड़ कर निकाल लेना है और एक बल में रख लिए। देखिए क्या अच्छा लग रहा है। अब इसमें सारे चीज़ को मिला लेते। देखिए एक कटोरी दही लिए हैं, लगभग 200 ग्राम है। अच्छी तरह से फेंट लिए हैं, खट्टी नहीं होना चाहिए दही, अच्छी तरह खट्टी होने से थोड़ा खट्टा लगता है, ज़्यादा हल्का खट्टा रहना चाहिए। दो हर, मीडियम साइज़ का हरी मिर्च लिए हैं जो बारीक काट लिए हैं, वो भी मिक्स कर दिए हैं। अब इसमें भुना हुआ जीरा और मिर्ची का पाउडर जो रखे थे उसको सत्तू का घोल में भी ये पी सकते हैं, लेकिन यहाँ रायते के लिए चटपटा मसाला है। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक भी डाल दिए हैं और अच्छी तरह से मिक्स कर लेते खीरा और सारे मसाले को। देखिए सारे को मिक्स कर लिए, क्या लग रहा है ना बिल्कुल एकदम रेस्टोरेंट के जैसा, एकदम इस तरह का जो होटल पर देता है रायता, एकदम बिल्कुल टेस्टी और स्वादिष्ट लगता है। इस तरह से बनाइएगा तो बिल्कुल होटल का रायता खाने के लिए भूल जाइएगा। आइए एक प्लेट में सर्व करके बताते हैं। देखिए क्या लाजवाब और टेस्टी रायता बनके तैयार हो गया है। देखिए अब उस ऊपर से थोड़ा सा भुना हुआ जीरा का पाउडर थोड़ा सा छिड़क देते हैं और हरी मिर्च कट करके डाल देते हैं ताकि और टेस्टी और स्वादिष्ट raita बन जाए। इस तरह से raita बनाने से बहुत टेस्टी और स्वादिष्ट लगता है खाने में। लग रहा है ना बिल्कुल अकेले खा जाए। कोई बच्चे लोग का खीरा नहीं पसंद है, आप बड़े को इस तरह का raita बना के दीजिएगा तो बहुत टेस्टी और चाव से खाएंगे। देखिए।